नमस्कार, मैं हूं आदित्य नामदेव और आज हम जुड़े हुए हैं हमारा शहर हमारा नेता के इस खास एपिसोड में। प्रियंका गांधी कहती हैं, लड़की हूं लड़ सकती हूं। महिला आरक्षण बिल पास हो चुका है लोकसभा में भी, राज्यसभा में भी, और बहुत अगर उम्मीद करें तो छत्तीसगढ़ से हर लोकसभा से दो महिलाओं को टिकट देना है। ये मैं नहीं कह रहा हूं, कुमारी शैलजा कह रही हैं, जो कि छत्तीसगढ़ कांग्रेस की प्रदेश प्रभारी। मतलब बहुत साफ है, महिलाओं को आरक्षण का लाभ कब मिलेगा लोकसभा राज्यसभा में तो देखने वाली बात होगी, लेकिन उसके पहले विधानसभा में इसकी झलक आपको जरूर देखने को मिलेगी जब लिस्ट सामने आएगी। सत्तर सालों में पहली बार नारायणपुर विधानसभा में किसी महिला ने ताल ठोकी कि उसे टिकट चाहिए, वो लड़ना चाहती है। घर की इकलौती बेटी रही है, परिवार में नाजों से पली, लेकिन शादी के बाद ही तय कर लिया था कि राजनीति में आना है। पति ने बहुत साथ दिया, लेकिन राजनीति में आने के बाद पति ने किनारा कर लिया कि अब राजनीति में तुमको ही अकेले आगे बढ़ना है। बहुत स्वागत करता हूं मैं। सरपंच संघ की अध्यक्ष हैं श्याम कुमारी जी, प्रांतीय उपाध्यक्ष भी हैं सरपंच संघ की। बहुत स्वागत करता हूं श्याम कुमारी जी, नमस्कार।
जी धन्यवाद सर।
छोटा सा गांव है जहां से आप आती हैं और सबसे बड़ी बात है स्कूलिंग की मैं बात करूं तो पहले सबसे पहले गांव में लिए चलता हूं आपको, कहां जन्म हुआ था आपका?
<clears throat> यहीं की बेटी हूँ मैं और यहीं मेरा जन्म हुआ था उन्नीस सौ छियासठ में। तो मैं यहीं का जन्म है मेरा और शादी होने के बाद इकलौती होने के कारण फिर शादी में गई मैं, शादी होके और वही समझो बीस साल बाद फिर वापस कोई नहीं है करके फिर यहाँ मेरे को संभालना था, है ना। पिताजी तो ख़त्म हो गए थे, तो चौरासी में ही ख़त्म हो गए। तो इकलौती होने के कारण से फिर मेरे को बच्चे भी बड़े हो रहे थे, तो फिर वापस माँ बोली कि मैं अकेली हूँ तो आ जा करके, तो फिर मेरे को यहीं वापस आना पड़ा। और आके फिर माँ भी थी साथ में, और फिर यहाँ रह के मेरे को फिर मैं समूह में भी काम की, है ना। हमारे मिस्टर रेडियो हैं तो समूह वगैरह में समूह वगैरह बनाते थे, तो समूह में भी मेरा भी इच्छा हुआ कि मैं भी समूह में काम करूं करके, तो मैं समूह में माँ दंतेश्वरी स्व सहायता समूह में भी मैं जुड़ी।
शादी की भी कहानी बहुत दिलचस्प है। सुना है आपके नाना जी और आपके पति साथ में काम करते थे, वहीं ये तय हो गया था कि शादी इसी घर में होनी है।
शादी की कहने से बहुत कम उम्र में मेरी शादी हुई है। जब मेरी शादी हुई तो मैं पंद्रह साल की थी, सोलह साल लगा ही था समझिए, पंद्रह साल कंप्लीट हुआ रहा होगा। तो फिर ऐसे हमारे नाना जी और मेरे मिस्टर एक ही ऑफिस में, फॉरेस्ट ऑफिस में काम कर रहे थे। तो करने के बाद में मेरे नाना देखे तो हमारे पिताजी उस समय, हमारे समय बहुत जल्दी शादी हो जाता था। तो मेरे पिताजी बोले कि नहीं लड़की बड़ी हो रही है, इकलौती है, तो जल्दी मेरे को शादी करना है करके। तो फिर वही ऐसे चल रहा था। तो फिर नाना के साथ हमारे यहाँ का थोड़ा एक ही ऑफिस में रहने के कारण परिचय था। तो फिर नाना जी फिर हमारे पिताजी के सामने बात रखे कि है एक लड़का ऐसे करके, नया नया इनका भी सर्विस लगा था। तो पिताजी भी फिर बोले जा चलो ठीक है ऐसे करके।
छत्तीसगढ़ और Madhya Pradesh जब अलग अलग हुआ, छत्तीसगढ़ स्वतंत्र राज्य बना 2000 में, उसके बाद राजनीति में धमाकेदार एंट्री हुई आपकी, मैंने जो सुना है इसी गांव में आकर।
पंच का चुनाव निर्विरोध चुना जाना, उस समय जब आप तैयारी नहीं थी चुनाव लड़ने की, राजनीति में आने की मुख्य वजह पति थे, पति लेकर आए राजनीति में।
जी सर, पति लेके आए ऐसे राजनीति में तो गृहिणी थी और खेती किसानी, पिताजी का खेती किसानी भी था दस बारह एकड़, तो वही मैं, मेरा इंटरेस्ट था ही नहीं, मैं बस खेती किसानी करना और अपना गृहिणी बाल बच्चे देखना, घर परिवार संभालना, ये इसी में मैं व्यस्त थी। तो फिर पति बोले कि नहीं, पंच का चुनाव जस्ट होने वाला था, नामांकन वगैरह भर रहे थे, तो ये छिंदगढ़ से आए और आके मेरे को बोले कि नहीं पंच वगैरह में भर दे कहीं पे करके। तो मैं बोली उससे क्या फायदा होगा, अपने को राजनीति करना नहीं है। तो नहीं नहीं भर दे ऐसे करके, तो ठीक है बोली। मैं फिर बारह नंबर वार्ड में मैं बोली चलो बोल रहे हो आप तो डाल देती हूँ। तो उनको राजनीतिक ज्ञान था, मेरे को नहीं था उस समय। मैं बोली चलो ठीक है आप बोल रहे हो तो डाल देती हूँ करके, और वार्ड क्रमांक बारह में मैं डाल दी। तो डाल दी, मैं डाली तो उसके बाद में कोई वहां डाला ही नहीं, मैंने किसी ने नहीं डाला वहां
तो उसी समय से सब घबरा गए थे आपसे कि आप लड़ रहे तो नहीं।
नहीं नहीं <laughs> ऐसा नहीं है। तो अब ये सोचे होंगे कि समूह के माध्यम से तो मेरा गांव में था ही आना जाना, और शुरू से मेरा आदत था भी नहीं, मेरे पति भी बताएंगे मैं कहीं भी बाहर भी रही हूँ, चाहे मैं छिंदगढ़ रोकेल में भी थी या कहीं भी थी, तो मेरा एक आदत है, मेरा शुरू से था कि माने किसी के दुख सुख में जाना, या कोई कह दिया या कोई डिलीवरी केस आ गया तो मेरे को चल कहने से मैं साथ देती थी, या कोई बड़े बड़े बुजुर्ग या कोई हॉस्पिटल किसी का तबीयत चलना दीदी बोलने से उठ के चले जाती थी, पति को बोलती थी ठीक है आप देख लेना थोड़ा मैं जा रही, तो समझते थे कि ये तो इसी किसी के भी सहयोग करते रहती है, जाते रहती है ऐसा करके।
मैंने सुना है कोई कार्यक्रम में भी जाना रहता था तो पति छोड़ने नहीं जाते थे, अब मैं राजनीति में तू आ गई तो तू जान तेरा काम जाने। सच है ये बात?
जी सर <laughs> जी सर वैसा ही है। मैंने कभी भी जैसे सरपंच बनी भी हूँ ना तो गांव वाले के ओर से तो मेरे पति का सपोर्ट मेरे को बिल्कुल भी नहीं मिला।
ये अच्छी बात है कि गलत बात है ये?
नहीं तो अच्छी बात है मेरे लिए, तो अच्छी बात ही हुआ आज के डेट में, है ना, आज के डेट में तो अच्छी बात ही हुआ, क्योंकि थे तो कभी दूसरे सरपंच मन को देखती थी कि उनके पति ले जाते थे, तो मेरा भी कभी इच्छा होता था कि मेरे पति भी ले जाएं, क्योंकि ब्लॉक में ही थे एडीओ में, तो मैं भी बोलती थी कि सबके पति ले जाते हैं, तो ये जाते थे वहाँ बस्तर में कभी बाइक से भी, तो मैं बोलती थी कि मेरे को भी ले चलो जी बोल के, तो नहीं मैं नहीं ले जाऊंगा, मेरे को ले जाने से बोलेंगे कि वो सरपंच को बिठा के लाए, मैं सरकारी कर्मचारी हूँ तो टैक्सी से चले जा, या फिर लड़के को बोल उसके साथ चले जा। यहाँ तक कि चुनाव समय ऐसा माहौल होता है कि वो खुद समूह से जुड़े हैं, लेकिन कभी मेरे लिए एक वोट नहीं मांगे गांव में जाके। कोई बोल दे सोनारपार में कि उनके पति ने किसी को वोट के लिए रिक्वेस्ट किया कि मेरी पत्नी चुनाव में खड़ी हो रही है तो इनको वोट दिया जाए करके, ऐसा उन्होंने बिल्कुल उनका सहयोग नहीं रहा। जितने बाद भी मैंने कभी मेरे पंचायत में हस्तक्षेप नहीं किए कि ये काम करना है। मैं कभी बोलती भी थी कि दूसरे मदद करते हैं, वैसे मैं भी चाहती हूँ कि आप मेरा मदद करिए पंचायत में, है ना, ताकि मेरे को भी अच्छा लगे। तो नहीं तेरा काम है तू ही जान, तेरे को करना है तू जान, ऐसा।
महिलाएं जब जीत के आती है मैडम तो पार्षद बनती हैं, तो पति साथ में जाते हैं, फोन वो उठाते हैं, काम वो देखते हैं, तो लोगों के मन में धारणा आ जाती पार्षद पति, विधायक पति, सभापति के भी पति, अध्यक्ष के पति, मतलब उस महिला का, चूंकि महिला जनप्रतिनिधि है लेकिन जलवा उसके पति का ज्यादा होता है, इन सब चीज से कम से कम दूर हैं।
आज मेरे को अनुभव हो रहा है। उस समय तो जैसे कहीं ले जाने के बोलने से नहीं ले जाते थे तो उस समय थोड़ा लगता था मेरे को भी कि दूसरे के पति ले जा रहे हैं, मेरे पति नहीं ले जा रहे। उस समय थोड़ा गुस्सा भी आता था कि मेरा साथ नहीं दे रहा है करके। लेकिन आज इस मुकाम तक पहुंची हूँ तो मैं ये कहूंगी कि मेरे पति की बदौलत ही पहुंची, क्योंकि मेरे को छूट दे दिए थे कि खुद कर काम, जहाँ भी जाना है खुद जाओ, खुद करो तो नॉलेज बढ़ेगा, है ना। कोई भी काम हो जब तक आप निकलोगे नहीं घर से तो भाई कहाँ से आपका नॉलेज बढ़ेगा और कहाँ से काम करोगे। तो खुद से करो, खुद से करो, घर में भी आने से बस कोई भी काम के लिए मदद करने से खुद से करो। तो आज मेरे को ये लगता है कि मैं इस मुकाम तक मेरे पति के बदौलत, है ना, या मेरे जितने भी सपोर्ट के उनके बदौलत मैं आज इस मुकाम तक पहुंची हूँ, ऐसा मेरा अनुभव है।
2005 में पहली बार निर्विरोध पंच आप बनी। 2005 से 2010, 2010 से फिर लगातार अभी सरपंच हैं आप। 2005 का जिक्र मैं इसलिए कर रहा हूं क्योंकि उस समय बहुत नया था राजनीतिक जीवन आपके लिए, राजनीति बहुत नई थी, शासन भी कांग्रेस का नहीं था, भारतीय जनता पार्टी का था। मतलब आप जब तक अभी तक आपका टेन्योर रहा है, अगर मैं मान लिया जाए तो लगभग लगभग अगर 2018 तक मान लिया, 13 से 14 साल भारतीय जनता पार्टी का शासन रहा। उस समय अपने आप को अलग रखना, अपने आप, क्योंकि आपकी जिम्मेदारी आपके लोगों के प्रति सबसे ज्यादा रहती, केदार कश्यप लंबे समय तक मंत्री यहाँ पर रहे, किस तरह से आपको लगता है कि अभी तक के राजनीतिक करियर में, राजनीतिक जीवन में आपने यहाँ के लोगों की मदद की है?
2005 में, पाँच से जब पंच में थी सर, तो माने उस समय दयाराम बघेल थे, है ना, वो सरपंच में थे, मैं पंच में थी। तो उस समय ऐसे अब उम्र के हिसाब से मेरे से छोटे थे तो लिहाज करते थे गांव वाले के किसी भी तरह से माने मदद करने के लिए। मैं कहती तो उस समय चावल चलता था कि काम के बदले अनाज वाला, तो काम के बदले अनाज देना, तो कोई भी उस समय गरीबी भी थोड़ा ज़्यादा था, गांव में कई लोगों को खाने के लिए भी नहीं मिलता था, उनके लिए अलग से चावल, दो कुंटल चावल पंचायत भवन में डेली पड़े रहता था। कोई अगर किसी का चूल्हा नहीं जला है तो निकाल के देना है ऐसे। तो कोई भी मेरे को बोलते थे कि नहीं दीदी आज हमारे घर चूल्हा नहीं जला है, तो मैं सरपंच को बोलती थी कि इसके घर चूल्हा नहीं जला है दे दे, तो दिलवा देते थे। तो ऐसे कुछ भी जैसे काम होने से, जैसे यहाँ भी मेरा वही आदत था कि किसी को कुछ भी काम करना है, किसी को हॉस्पिटल ले जाना है या कुछ है, तो वहाँ बराबर मैं, मेरे कान में बस आवाज जाता था कि फलाना उसका तबीयत खराब है, तो मैं पहुँचती थी। हाँ, जहाँ भी हॉस्पिटल ले जाने का है तो उनको पूरा मदद वगैरह मैं करती थी। तो इसी कारण से गांव वाले में थोड़ा माने कि करती है ऐसे करके इन लोग का ज़्यादा हुआ। और फिर समझो दोबारा भी मेरे को और इन्होंने खुल के मैं गांव का पूरा सेवा की हूँ, तो ज़्यादा चाहत मेरे को गांव से मिले। और गांव की बेटी उस कारण से तो पहले से ही मैं लाडली थी, तो <laughs> सरपंच बन के सेवा करने के बाद और ज़्यादा ही मैं इन लोग के साथ।
2010 में पहली बार सरपंच आप चुनी गई। बहुत मुश्किल होता है एक महिला का घर से निकलना, और वो भी आदिवासी बहुल इलाका नारायणपुर, जहां महिलाओं की दावेदारी न के बराबर है, विधानसभा में तो बिल्कुल भी नहीं है। सरपंच बनकर आप आई, जिम्मेदारी महिलाओं के प्रति और बढ़ते गई धीरे धीरे, क्योंकि महिला भी हैं आप, परिवार भी एक चलाती हैं, माँ भी हैं, पत्नी भी हैं, सभी वर्ग को साधने की बड़ी जिम्मेदारी होती है। 2010 से लेकर अभी तक का अगर मैं समय देखूं, 2023 हो गया, तेरह साल की वो उपलब्धियां जो आपको ऐसा लगता है कि आपके कारण यहाँ की जनता को मिल पाई।
अब उपलब्धियाँ कहने से सर अपना जैसे 2010 में बनी ना, तो महिलाएं हमारी फर्स्ट बार जब मैं बनी महिला तो ना बहुत इन लोग माने हमारे गांव वाले बहुत ज़्यादा उत्सुक थे महिलाएं कि चलो शिक्षित महिला है बनी है। और इससे पहले भी हमारी महिला जो बनी बदली बाई तो वो बनी थी, लेकिन उनके पति ही चलाते थे, बद्दू भैया ही चलाते थे, तो महिला अपना नहीं देख पाती थी। और मैं बनी तो मैं बनी तो उसके बाद में मैं खुल के जब सामने आई, महिलाओं से मिली कि कुछ करना है, समूह के लिए ऐसी समूह चला रहे हो, कुछ करना है करना है करके जब सारी महिलाओं से मैं बात की तो महिलाओं में बहुत ज़्यादा उत्सुकता दिखाई भी दिया। और महिलाएं का ये मांग था कि दीदी कोई भी बात खुल के मेरे से करती थी, जैसे सिलाई वगैरह के बारे में भी हुआ तो तत्काल हमको सिलाई सीखना चाह रहे हैं दीदी कहने से हमने अपना जनपद में बात भी रखी मैं, है ना, तो बात भी रखी मैं बोली कि नहीं सर हमारे गांव की महिलाएं सिलाई सीखना चाहती हैं। तो जनपद से उस समय हमारे जांगड़े सर थे, तो तत्काल उन्होंने तेईस मशीन की व्यवस्था की है कि चलो ठीक है मैडम आप माँ।
मैंने सुना है केदार कश्यप जी बात मान लेते थे आपकी, विरोधी पार्टी के थे लेकिन मान लेते थे बात।
हाँ जी मानते थे ऐसे। <laughs> नहीं नहीं मानते थे, इज्जत तो करते थे, है ना। उनके साथ भी दस साल काम की मैंने।
नारायणपुर वो जगह मैडम जिसमें सत्तर साल से कोई महिला ना महिला ने दावेदारी नहीं की इस विधानसभा सीट के लिए। आप पहली महिला हैं जो दावेदारी कर रही हैं और बिल्कुल ये चाह रही हैं कि आपको टिकट मिले। अपना दावा क्यों मजबूत मानती हैं आप यहाँ से?
अपना दावा मजबूत मानती हूँ, कहने का मतलब मैं तीन बार की सरपंच हूँ, है ना, मेरा तीसरा कार्यकाल है और महिलाओं से मैं जुड़ी हूँ। और सबसे अच्छी बात यह है कि मैं बस्तर सरपंच संघ की अध्यक्ष हूँ, तो अध्यक्ष होने के नाते मेरा अट्ठासी पंचायत पड़ता है सर। तो अट्ठासी पंचायत पड़ता है तो माने अट्ठासी पंचायत में तो अपना बयालीस पंचायत उधर है, छियालीस इधर है, तो उस पूरे क्षेत्र में मेरा घूमना रहता है। उधर भी कुछ कार्यक्रम होने से जाती हूँ, है ना, इधर भी जाती हूँ। तो जैसे कभी भी जैसे दो शब्द बोलो कहने से कहने से मैं सरपंच संघ के अध्यक्ष हूँ, तो कोई भी छोटा मोटा काम होने से मेरे से कहिए तो मैं करवा दूंगी, ऐसा करके मैं बोलती हूँ कहीं भी जाने से, कोई भी पंचायत में जाने से, है ना। तो इस तरह से सारी जो जितनी भी महिलाएं हैं, कोई भी काम मेरे लिए माने पूरे मेरे छियालीस पंचायत के इधर के हो गए उधर के जो भी है मैं जाती हूँ, तो कोई भी महिलाएं हो पुरुष हो कोई भी हो, कुछ भी काम लेके मेरे साथ आने से बगैर, जैसे दीदी हमारा तहसील ऑफिस में ये काम नहीं हो रहा है, है ना, कि कोई जाति निवास नहीं, जाति नहीं बनवा दे रहे हैं हमारे तहसीलदार सर, या किसी का भी नवोदय विद्यालय वगैरह में भर्ती हुआ एक लड़की का, तो बहुत एकदम गरीब परिवार की है हम लड़की, उसका उसका जाति ही नहीं बना था क्योंकि बाहर से आई थी वो और आके यहीं थी। एक तो उधर हो गया था उसका चयन, लेकिन उसका जाति नहीं बन रहा था।
तो मैं देखी कि वो लड़की उतना एकदम गरीब परिवार से है, वो लड़की तो गरीब परिवार से है, अगर लड़की है अब उसको मान लो अच्छा शिक्षा मिल जाता है तो उसका उज्जवल भविष्य होगा। तो वहाँ फिर नवोदय विद्यालय में उसका अच्छा ही पढ़ाई हो रहा है, बारहवीं तक ऐसी पढ़ लेगी लड़की, कुछ ना कुछ तो कर ही लेगी।
पश्चिम बंगाल में एक दीदी का राज चलता है, ममता दीदी, दूसरी दीदी यहाँ पर हैं। ये दीदी से थोड़ा पावर आ जाता है कि दीदी जब लोग बोलते हैं तो, क्योंकि विश्वास के साथ बोलते हैं।
सही बात है। <laughs> सही बात, हर कोई दीदी ही बोलता है, कोई भाभी नहीं बोलता, कुछ नहीं, क्योंकि यहाँ की बेटी हूँ करके हर कोई मेरे को दीदी ही बोलते हैं। कोई भी हो, बड़े हो छोटे हो, जो भी हो, जैसा भी हो, सब दीदी ही बोलते हैं, कोई चाची नहीं बोलता ना भाभी नहीं बोलते हैं।
एक महिला के लिए कितना मुश्किल होता है मैम राजनीति में आना, क्योंकि आप उस क्षेत्र को बिलोंग करते हैं जहां पर महिलाएं स्कूल तक नहीं जाती। आज भी अगर मैं बात करूं, साक्षरता का प्रतिशत नारायणपुर में बहुत कम है। अबूझमाड़ की तो मैं बात ही नहीं करता, वो तो बिल्कुल अलग जगह है। नारायणपुर की मैं बात करूं फिलहाल इस विधानसभा की, तो आज भी महिलाएं बहुत पिछड़ी हुई हैं। क्या लगता है आने वाले समय में क्या बेहतर कदम उठाने चाहिए इस इलाके के लिए, इस विधानसभा क्षेत्र के लिए?
अभी हमारे लिए पिछड़ा कहने से सर इस साइड तो अभी नहीं है हमारे साइड में, समझो हमारी साइड तो महिलाएं अपना समूह के माध्यम से है ना, और हमारे आदरणीय हमारे मुख्यमंत्री हमारे भूपेश बघेल जी, उन्होंने तो इतना योजना चलाए हैं महिलाओं के लिए, तो इधर तो मैं देख रही हूँ कि बहुत महिलाएं सशक्त हो गई हैं, है नहीं, बहुत महिलाएं सशक्त हो रही हैं, अच्छा बोल भी ले रही हैं, अच्छा काम भी कर रही हैं, अपना खुद का व्यवसाय कर रही हैं। कि देखो हमारी महिलाओं को कहीं कपड़ा दुकान खोले, हमारी बकावंड की एक लेडीज है जो मोटरसाइकिल वगैरह बना रही हैं, है ना। आज की डेट में समझो बहुत बड़ी उपलब्धि है कि लड़की अपना दोनों पति पत्नी दोनों बाइक वगैरह पूरा बना ले, तो उसके पति कहीं जा रहने से वो खुद महिला ही बना ले रही है, अकेला बना ले रही है। तो हमारी महिलाओं के लिए गर्व की बात है कि आज के डेट में इस तरह की महिलाएं कर रही हैं, राजमिस्त्री का काम कर रही हैं हमारी महिलाएं। तो हमारे इस क्षेत्र में तो बहुत महिलाएं सशक्त हो गई हैं और सब माने शिक्षा के क्षेत्र में हो या माने अपना स्वास्थ्य क्षेत्र में, सभी में जागरूक हो गई हैं महिलाएं, है ना।
आपके आने से और जागरूक हो जाएंगे,
<laughs> हमारे आने से और जागरूक हो जाए।
उम्मीद है इस बार, क्योंकि शैलजा जी का बार बार कहना है कि हर लोकसभा में दो महिलाओं को उतारा जाएगा। महिला आरक्षण बिल भी आप लोग के सपोर्ट में है, और इसके पहले भी 2018 का भी चुनाव हमने देखा है, कांग्रेस पार्टी ने भारतीय जनता पार्टी के कंपैरिजन में ज्यादा टिकटें महिलाओं को दी थी। उम्मीद बढ़ गई है इस बार।
अब देखिए हाई कमान जैसा चाहे, लेकिन जिस तरह से हमारी मैडम बोल रही हैं, शैलजा मैडम, तो उससे तो हमारी उम्मीद और ज़्यादा बढ़ गई है। और हमको टिकट मिलता है तो हम जितना हमारे से उम्मीद किया जा रहा है उससे कहीं ज़्यादा करेंगे। हम घर परिवार अपना गांव संभालते संभालते हमको विधानसभा भी संभालना है तो है कि नहीं। और रही बात जैसे अबूझमाड़ जैसे क्षेत्र में तो मैंने पूरा फील्ड घूमा है उधर भी, तो देखें तो उधर देख के भी ऐसा लगता है कि उधर तो बहुत ही ज़्यादा पिछड़े हैं हमारी महिलाएं हो चाहे किसी को भी देखो तो हर चाहे शिक्षा के क्षेत्र में हो है नहीं, चाहे वो स्वास्थ्य के क्षेत्र में हो, तो हर क्षेत्र में देख रहा मेरे को तो ये लग रहा है कि उस क्षेत्र में अभी भी बच्चे तो पढ़ेंगे, चलो अबूझमाड़ के तो भी आजकल चलो हमारे मुख्यमंत्री महोदय जी उधर मान लो स्कूल खोल भी दे रहे हैं और अच्छे से हमारा अभी आत्मानंद स्कूल वगैरह इंग्लिश मीडियम स्कूल खोल रहा है, तो उससे तो बच्चे तो पढ़ेंगे ही, उनको शिक्षित हो जाएंगे। उनके साथ साथ मेरा ये सोच है कि महिलाएं जो है ना उधर महिलाएं शिक्षित नहीं हो पाएंगी जब तक उधर जैसे प्रौढ़ शिक्षा वगैरह को जैसे मान्यता नहीं दिया जाएगा, है ना।
जब तक दिक्कत
हाँ, तो महिलाओं को हो चाहे पुरुष को हो, उधर प्रौढ़ शिक्षा जब चलाएंगे ना, प्रौढ़ शिक्षा चला के जिस तरह से महिलाओं के लिए एक डेली उनको जैसे पहले चलता था, बीच में बंद हो गया है ना, अभी पहले चल रहा था ना प्रौढ़ शिक्षा, अपना सिखा रहे थे, पढ़ा रहे थे उन लोग, हाँ अब बंद हो गया है।
बंद हो गया,
तो उस क्षेत्र के लिए बहुत जरूरी में, हाँ इस क्षेत्र के लिए जरूरी है, क्योंकि उनको इस तरह से थोड़ा उनका इंटरेस्ट भी बढ़ेगा और पढ़ना लिखना भी सीख जाएंगे, तो उनसे और ज्यादा ही शिक्षित हो जाएंगे उन लोग।
शुरू करना जरूरी। नारायणपुर का जो विधानसभा है मैडम, वो बहुत अलग तरीके का विधानसभा है। मुझे ऐसा लगता है कि मैं काफी दिन से यहाँ पर हूँ, बहुत दौरा भी मैं करता हूँ, बहुत अलग टाइप का है। मर्दापाल बिल्कुल अलग, नारायणपुर बिल्कुल अलग, ओरछा भुजमाड़ चले जाएं बिल्कुल अलग, ये भानपुरी बिल्कुल अलग। और जो मेरे पास जानकारी, सबसे ज्यादा वोटर्स, वोटर्स तो अलग अलग जगह पे, लेकिन सबसे ज्यादा वोटिंग जहां पर होती है भानपुरी इलाका है। महिलाओं का वोटिंग परसेंटेज यहाँ पर बहुत अच्छा रहता है। सबसे बड़ी बात है महिला मतदाता सबसे ज्यादा है, इसीलिए दावेदारी और मजबूत है।
जी सर, और मजबूत है सर। यहाँ तो संतावन प्रतिशत महिलाएं सर, तो इस कारण से और ज्यादा मजबूती से दावेदारी कर रही हूँ और पूरे महिलाओं का समर्थन है।
हम्म, हम्म,
और जिस तरह से यहाँ मैं काम कर रही हूँ तो इसको देख के और ज्यादा हमारे अभी गोंडियापाल में भी पानी की बहुत ज्यादा समस्या हो गई थी, तो उनका पेपर वगैरह अपना बीजेपी वाले पूरा पेपर वेपर में दे दिए थे, तो वहाँ मैंने तीन बोर खुदाया लगातार, तीनों बोर लेकिन ड्राई हो गया, ड्राई क्षेत्र होने के कारण।
जी। क्या काम ऐसे होने चाहिए आपको ऐसा लगता है इस विधानसभा क्षेत्र में बहुत जरूरी है वो काम होना?
अब ज्यादा काम होना करने से सर महिलाओं के लिए तो वही बता रही हूँ ना मैं, पानी की समस्या एक तो मेन समस्या है, है ना। जैसे जैसे अभी गुंडियापाल जैसे क्षेत्र में जैसे वहाँ पे सक्सेस नहीं है, ड्राई है, तो हमको कम से कम वहाँ जो मैं बैठ के वहाँ लोगों से जो गांव वाले से चर्चा की तो उन लोग का यही बात निकल के आया सामने कि पाँच किलोमीटर से अपना खुदवा के वहाँ से पाइपलाइन के माध्यम से वहाँ पेयजल पूर्ति करना पड़ेगा, ऐसे तब होगा करके। तो मैं उनको आश्वासन दे के आई कि जब मैं जब भी बनती हूँ मैं पहला काम मेरा वही रहेगा कि आप लोगों का पूरा पानी सुविधा मैं पूरा करवाऊंगी ऐसा करके, है ना। और जैसे अपना महिलाओं के लिए हो गया तो आज भी महिलाओं की समस्या है ही गांव क्षेत्र, ग्रामीण क्षेत्र में हमारे
अबूझमाड़ में शिक्षा भी एक बड़ा चैलेंज है मैडम। हालांकि राजस्व सर्वे काफी गांवों का आपके आने के बाद, आपकी सरकार आने के बाद हुआ है, लेकिन अभी भी शिक्षा के मामले में अबूझमाड़ पूरी तरह से ऐसा लगता है कि मानचित्र से कहीं गायब है। बहुत काम करने की जरूरत है वहां।
बहुत काम करने की जरूरत है सर। मैं भी घूमी हूँ, गई हूँ तो मुझको भी लगा है, वही तो मैं बता रही हूँ ना कि वहाँ तो मैंने जगह जगह स्कूल खुलने चाहिए और भी, और वहाँ की जो महिलाएं हैं जैसे प्रौढ़ शिक्षा जैसे बढ़ावा देना चाहिए वहाँ के लिए, तभी वहाँ जो युवा वर्ग की युवती महिलाएं हैं जो जो पढ़ाई वगैरह छोड़ दिया है, है ना, उनको भी है, जैसे जेंट्स वगैरह भी हैं पढ़ाई का महत्व को नहीं समझ रहा है। तो मेरा तो ये सोच है कि अबूझमाड़ में जिस तरह से इस तरह से हमारी महिलाएं काम कर रही हैं हर क्षेत्र में, चाहे वो सिलाई को लेके हो आगे हैं, चाहे और किसी और भी माने जैसा भी है जो हमारे माननीय भूपेश बघेल के योजनाओं से जो लाभ लाभान्वित है महिलाएं, तो उस तरह के मैं ये चाहती हूँ कि उधर इंटीरियर क्षेत्र में भी अबूझमाड़ की तरफ भी महिलाएं निकलें, है ना, उधर भी आज नहीं तो कल उधर भी कोई महिलाएं सरपंच बने, अच्छे से करें।
जी।
आज तो हमारे उधर भी बेनूर क्षेत्र में उधर भी अभी जो पढ़ी लिखी महिलाएं हैं ना, उधर की सारी महिलाएं यंग लेडी पूरे सरपंच हैं। अभी बैठक वगैरह मैं देखती हूँ ना तो अच्छे से बात वगैरह कर लेती हैं, बढ़िया एम ए बी ए पढ़े हैं। तो मैं उनको तो यही सलाह देती हूँ कि और अच्छे से ग्रामीण बच्चों के साथ साथ महिलाओं को भी शाम को बैठते हो, सरपंच लोग पढ़े लिखे हो तो थोड़ा एक घंटा आधा घंटा बैठ जाओ, है ना। तो गांव के चार पांच महिलाएं हैं तो उनको भी बैठा के अपना थोड़ा शिक्षित करो, थोड़ा पढ़ने लिखने का उनको समझाओ, या कुछ और काम होता है तो, तो उन लोग भी बोलते हैं कि नहीं दीदी हमसे जितना होता है करते हैं हम लोग ऐसे करके। तो उधर बहुत ही जरूरी है।
चलिए, बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको, उम्मीद है कि आपको यहाँ से टिकट मिले। तो सुना आपने श्याम कुमारी जी को, बहुत साफ है, देखिए जितना कॉन्फिडेंस लेवल उनका नजर आ रहा है, आप सुने होंगे आपको लग ही नहीं रहा होगा कि बस्तर की बेटी है वो। नारायणपुर जैसा ऐसा इलाका जो सत्तर साल से आज तक कोई महिला दावेदार तक सामने नहीं आई, वहां पर ठोक कर दावेदारी कर रही है, टिकट की मांग कर रही है। और निश्चित तौर पर कहना है क्योंकि महिला वोटर संतावन प्रतिशत है, नारायणपुर का इलाका भी आदिवासी इलाका है, अबूझमाड़, ओरछा, ये वो इलाके हैं जो आज भी विकास से काफी दूर हैं, उन इलाकों में विकास पहुंचाना। और सबसे बड़ी बात है बच्चों की, खासतौर से जो बच्चियां हैं, महिलाओं की शिक्षा के लिए, बच्चियों की शिक्षा के लिए बहुत कुछ करना चाहती हैं। देखने वाली बात होगी कांग्रेस पार्टी टिकट देती या नहीं देती, लेकिन दावा बहुत मजबूत है नारायणपुर विधानसभा के लिए। तो आज के कार्यक्रम में इतना ही, अगली बार फिर किसी नेता से आपकी मुलाकात कराएंगे, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।